Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में आपको afghani salwar की कटिंग एंड स्टिचिंग करना बताऊंगी। इस सलवार को बनाने के लिए मैंने दो मीटर फैब्रिक का यूज किया है और यह फैब्रिक कॉटन का है। इस फैब्रिक की विड्थ है चौवालीस इंच पर। मोरी में हम डिजाइन बनाएंगे, इसके लिए मैंने यहाँ पर गोटा पट्टी लेस ली है। सबसे पहले हमें कपड़े को लेंथ से दो भागों में कर लेना है। इस तरह दोनों कॉर्नर को हम पकड़ेंगे और लेंथ से कपड़े को दो भागों में कर लेंगे इस तरह। उसके बाद पैने से कपड़े को चार भागों में करेंगे। इस तरह हमें पैने से कपड़े को चार भागों में कर लेना है। उसके बाद हम लेंथ का मार्जिन लगाएंगे। इस सलवार की टोटल लेंथ है सैंतीस इंच पर। सैंतीस में से हमें मोरी और बेल्ट का मार्क निकाल देना है। सबसे पहले हम बेल्ट का मार्क निकालेंगे। बेल्ट की जो लंबाई ली है मैंने वो पाँच इंच पर ली है। पाँच इंच हम ऊपर की तरफ निकाल देंगे और सैंतीस इंच पर मार्क लगा देंगे। मोरी का मार्क लगाएंगे। पाँच इंच ऊपर की तरफ निकलने के बाद यहाँ पर जो सलवार की लेंथ रही है बत्तीस इंच पे रही है। बत्तीस में से हमें तीन इंच माइनस कर देना है मोरी के लिए। यहाँ पर जो मार्क लगाना है हमें वो उनतीस इंच पर लगाना है। बत्तीस में से तीन इंच हम माइनस कर देंगे। उनतीस में हमें एक इंच प्लस कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। यहाँ पर जो मार्क लगाना है हमें वो तीस इंच पे लगाना है। जितने भी आपकी सलवार की लेंथ हो उसमें से हमें बेल्ट और मोरी का मार्क निकाल देना है और एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। लेंथ का मार्क लगने के बाद बॉटम का मार्क लगाएंगे। यहाँ पर टोटल बॉटम का मार्क छः इंच पर है। छः इंच से हमें आगे की तरफ नौ या दस इंच पर मार्क लगा देना है। यहाँ पर जो मार्क लगाया है मैंने वो पंद्रह इंच पे लगाया है। मार्क लगाने के बाद कटिंग कर देंगे। बचे हुए कपड़े से हम मोरी और बेल्ट बना लेंगे। इस सलवार में कपड़ा जो यूज किया है मैंने वो दो मीटर के पास यूज किया है। उसके बाद हम आसन का मार्क लगाएंगे। आसन का मार्क हमें खुली साइड तरफ लगाना है।
पाँच इंच हम ऊपर की तरफ निकाल देंगे बेल्ट के लिए और साढ़े पंद्रह इंच पर मार्क लगा देंगे। जितने भी आपकी हिप साइज की लंबाई हो उसको हमें चार भागों में डिवाइड कर देना है। साढ़े दस इंच पे लगाया है। क्रोच का मार्क लगाएंगे, दो इंच अंदर की तरफ मार्क लगाएंगे और यहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे, सेंटर में क्रोच कर देंगे। इस मार्क को हमें मोरी वाले मार्क से अटैच कर देना है। इंची टेप को तिरछा रखेंगे, मोरी वाले मार्क से अटैच कर देंगे। मार्क लगने के बाद मार्क के ऊपर हमें कटिंग कर देनी है। इस तरह मार्क के अकॉर्डिंग कटिंग हम कर लेंगे। स्टिचिंग करेंगे, दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रखेंगे और दोनों आसनों पर सिलाई लगा देंगे। आसन पर सिलाई लगाने के बाद जिस तरह हम नॉर्मल सलवार में प्लेट डालते हैं उसी के अकॉर्डिंग अपने हिप साइज के अनुसार इस सलवार में भी प्लेट डाल देंगे। बेल्ट को रेडी करेंगे। बेल्ट की चौड़ाई मैंने सात इंच पे ली है, जो आधा इंच नीचे की तरफ सिलाई में आएगा और डेढ़ इंच ऊपर की तरफ फोल्ड होगा। टोटल जो बेल्ट बनकर तैयार होगा पाँच इंच पे तैयार होगा। बेल्ट की लंबाई हमें हिप की लंबाई से चार या पाँच इंच एक्स्ट्रा रखनी है। यहाँ पर हिप साइज की लंबाई चालीस इंच पे है। बेल्ट की लंबाई मैंने छियालीस इंच पे रखी है। बेल्ट में हम सिलाई लगा देंगे और फोल्ड करते हुए बेल्ट को भी रेडी कर लेंगे। उसके बाद हम मोरी को रेडी करेंगे। पेस्टिंग को हमें फैब्रिक के ऊपर चिपका लेना है। पेस्टिंग की चौड़ाई रखी है तीन इंच पर और लंबाई रखी है पंद्रह इंच पर। यही सेम लंबाई हमें कपड़े की रखनी है। फैब्रिक की चौड़ाई हमें पेस्टिंग से एक इंच ज़्यादा रखनी है, जो हमारा सिलाई में जाएगा। मोरी में लेस को अटैच करेंगे। इसके लिए हमें पेस्टिंग से जो एक्स्ट्रा कपड़ा था हमारा उसको हमें नीचे की तरफ फोल्ड कर देना है और यहाँ पर हम एक मार्क लगा देंगे। लेस के जो ट्रायंगल है उनको हम ऊपर की तरफ रखेंगे और लेस की राइट साइड हम नीचे की तरफ रखेंगे। जब लेस को हम फोल्ड करेंगे तो इसकी राइट साइड ऊपर की तरफ आ जाएगी। मार्क के ऊपर हम लेस को रखेंगे और रखते हुए पूरे में सिलाई लगा देंगे। इस सलवार में आप मोरी का डिज़ाइन अलग देखना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं एंड स्क्रीन में दे दूंगी।
यहाँ पर हमें एक फैब्रिक की पट्टी और लेनी है। इस फैब्रिक की पट्टी को हमें लेस के ऊपर रख देना है। लेस को स्टिच करते समय हमारी जो सिलाई आई थी उसी सिलाई के ऊपर हमें एक सिलाई और लगा देनी है। पट्टी को हम स्टिच कर लेंगे। इस तरह हमें पट्टी को स्टिच कर देना है। पट्टी को हम रॉन्ग साइड तरफ करेंगे और इसके ऊपर हमें टॉप स्टिच लगा देना है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर एक वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। जिस तरह हम नॉर्मल Salwar mein plate डालते हैं उसी के अकॉर्डिंग हमें इस Salwar mein plate डाल देनी है और दो प्लेट हम पीछे की तरफ डालेंगे। उसके बाद हम बॉटम को रेडी करेंगे। सबसे पहले हमें दोनों कॉर्नरों पे एक एक इंच पर मार्क लगा देना है जो हमारा सिलाई में आएगा। उसके बाद हम बॉटम में प्लेट डालेंगे। जितने हमारे मोरी की लंबाई है उसी के अकॉर्डिंग हमें बॉटम में प्लेट डालनी है। यहाँ पर मोरी की लंबाई पंद्रह इंच पर है, पंद्रह इंच पर ही हमारी बॉटम में प्लेट आएंगी। जहाँ पे हमने मार्क लगाया था वहाँ से हमें प्लेट को स्टार्ट करना है और दूसरे मार्क तक हम प्लेट को डाल देंगे। इन प्लेट के बीच में गैप जो रखा है मैंने वो आधे इंच पे रखा है। इस तरह हमें पंद्रह इंच पे प्लेट डाल देनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो प्लेट की लंबाई है ये हमारी वो पंद्रह इंच पे आई है। मोरी की लंबाई जितनी बॉटम की प्लेट हम डाल देंगे। उसके बाद हम मोरी को बॉटम में अटैच करेंगे। मोरी को हमें रॉन्ग साइड तरफ अटैच करना है, यानी जो प्लेट वाली हमारी सिलाई है वो सिलाई हमारी राइट साइड तरफ रहनी चाहिए।
इस तरह मोरी को हम रॉन्ग साइड की तरफ अटैच कर लेंगे। उसके बाद हम मोरी को राइट साइड की तरफ करेंगे। पेस्टिंग से जो एक्स्ट्रा कपड़ा था हमारा उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसके अंदर हम लेस डालेंगे। इस तरह एक्स्ट्रा कपड़े को हमें अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसके अंदर हम लेस डालेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरे में। इस तरह हमें लेस को अटैच कर देना है। यहाँ पर मैं एक और लेस लगाऊंगी। दो पॉइंट की दूरी पर इस लेस को हम रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। इसी के अकॉर्डिंग ऊपर की तरफ एक लेस को अटैच करेंगे, दो पॉइंट की दूरी पर रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमें दो पॉइंट की दूरी पर लेस को अटैच कर देना है। यह सलवार आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है और इसी के अकॉर्डिंग हमें दूसरी मोरी को रेडी करेंगे। उसके बाद मोरी को सेंटर से फोल्ड करेंगे और चौड़ाई का मार्क लगाएंगे। यहाँ पर मोरी की चौड़ाई छः इंच पर है, छः इंच पर हम मार्क लगा देंगे। एक मार्क से हमें दूसरे मार्क तक सिलाई लगा देनी है और यहाँ पर जो सिलाई लगानी है हमें वो एक इंच की दूरी पर लगानी है। इस तरह हमें एक मोरी से लेकर दूसरी मोरी तक सिलाई लगा देनी है। ये सलवार आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है। इस सलवार को आप फंक्शन या फेस्टिवल में पहन सकते हैं।